अस्सलाम वालेकुम nd year. आज हम लोग चैप्टर नंबर टू chemistry में जो s-block elements से रिलेटेड हम एक चैप्टर डिस्कस कर रहे हैं, इसका एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है down's cell. टॉपिक का नाम down's cell है और इसको वैसे ये क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि write down the commercial preparation of the sodium, यानी इस मेथड से इस down's cell के अंदर हम sodium metal को कमर्शियल लेवल पे प्रिपेयर भी करते हैं। ठीक हो गया जी। सो ये आपने जहन में रखना है कि आपके पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि व्हाट इज down's cell या prepared sodium metal on commercial level या prepare the sodium metal by down's cell, तो आपने इसी को फोकस में रखना है और इसी को लिखना है। तो स्टार्ट करते हैं जी हम लोग टॉपिक को। सबसे पहले देखते हैं कि ये sodium जो है ये कहाँ कहाँ पाया जाता है। देखिए ना, हमने टॉपिक में बोला ना कमर्शियल प्रिपरेशन ऑफ sodium, तो इसका मतलब है sodium को प्रिपेयर करना है। इसका मतलब है sodium आपको अकेले नहीं मिलेगा क्योंकि ये अल्कली मेटल है, पॉजिटिव वन ऑक्सीडेशन स्टेट है, तो ये जो है ना वो नेचर में अकेला या इंडिपेंडेंट नहीं पाया जाता, ज़्यादातर मिनरल की फॉर्म में पाया जाता है। Sodium is found as a compound in nature due to its highly reactive reactivity. It is found in a variety of the minerals, but the most common is a table salt, NaCl, largely found in sweaters and in solid deposits. Other composites compounds include the uh, amphibole, cryolite, soda niter and zeolite. ये तमाम sodium के मिनरल्स हैं, यानी sodium जो है वो ज़्यादातर अकेला नहीं पाया जा सकता, अकेला एग्जिस्ट नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है और चूंकि हाईली रिएक्टिव है तो वो अकेला नहीं रह सकता, वो दूसरों के साथ मिलकर रहता है और हमेशा अपनी मिनरल्स या साल्ट की फॉर्म में पाया जाता है। तो हम जिस साल्ट को जानते हैं ना वो ये है NaCl, खाने का नमक, जिसको आज हम तमाम लोग इसको रोज़ाना खाने में यूज़ करते हैं। तो यही इसी को लेके हम आगे चलेंगे, यानी हमारा एक रिएक्टेंट तो हमें यहाँ से मिल गया। आपको पता है sodium क्लोराइड खाने में यूज होता है, खाने का नमक है, तो इसी को हम लेके चलेंगे। देखेंगे अब down's cell क्या है। Down's cells process is an electrochemical method for the commercial preparation of the metallic sodium. यानी यहाँ पे मैग्नीशियम लिखा है तो मैग्नीशियम को भी प्रिपेयर इसी मेथड से करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या प्रिपेयर करेंगे, sodium को प्रिपेयर करेंगे इसी मेथड को लेके। और 1992 में एक अमेरिकन केमिस्ट जेम्स कोलाइड डाउन्स, ये साइंटिस्ट का नाम है डाउन्स, तो इसी के नाम पे 1992 में इसने इस काम को शुरू किया, इसने ये सेल बनाया, तो इसी नाम, इसी साइंटिस्ट के नाम पे इस सेल का नाम डाउन सेल रखा गया, तो इसी वजह से हम इसको यूज करते हैं डाउन सेल को। फिर से दोबारा रिपीट करते हैं कि हमने इस मेथड से सोडियम को प्रिपेयर करना है, और सोडियम हमारे पास वैसे तो पाया नहीं जाता क्योंकि रिएक्टिव बहुत ज़्यादा है, अकेला नहीं रह सकता, तो अकेला नहीं रह सकता तो हम क्या करते हैं, फिर हम सोडियम के मिनरल्स यानी इसके साल्ट NaCl को यूज़ करते हैं और एक प्रेटस यानी एक सेल में उसको डालते हैं जिसका नाम है डाउन सेल, और वो सेल किसने प्रिपेयर किया 1992 में एक अमेरिका के रहने वाले एक केमिस्ट, chemistry के माहिर साइंसदान डाउन्स ने प्रिपेयर किया, तो डाउन्स के नाम पे इसका नाम क्या पड़ा, डाउन सेल। इस सेल के अंदर जो मेन हम रिएक्टेंट्स यूज करेंगे, एक का नाम है कैल्शियम कार्बन, कैल्शियम क्लोराइड और दूसरा हो गया सोडियम क्लोराइड। अब देखें जी, आप सोच रहे होंगे कि चलें सोडियम प्रिपेयर करना है, वो तो सोडियम क्लोराइड से निकल आएगा, अब ये इसका क्या काम, ये सोडियम क्लोराइड इधर किधर आ गया, इसका क्या काम। ये आपको सोडियम क्लोराइड का मैंने पिक्चर भी दिखाई, ये भी क्रिस्टलाइन सॉलिड की फॉर्म में, वाइट सॉलिड की फॉर्म में पाया जाता है। सो ये भी साल्ट है। तो हम क्या करेंगे, इसको कैल्शियम क्लोराइड को यूज करने का पर्पज पहले देख लेते हैं, ठीक है जी। तो हम बोलेंगे कि why we use C A C L two in down cell. आपको पता है जो सोडियम क्लोराइड है NaCl, इसको हम मेल्ट करके यूज करेंगे, यानी इस सेल के अंदर, डाउन सेल के अंदर जो सोडियम क्लोराइड यूज किया जाता है उसको फ्यूज्ड फॉर्म में उसको मेल्ट करके यूज करते हैं, ठीक है जी। जब ये यूज किया जाता है ना, तो उसको मेल्ट करने के लिए आपको पता है टेम्परेचर देना पड़ता है, तो टेम्परेचर आपने जहन में रखना है कि सोडियम क्लोराइड NaCl का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो है 801 डिग्री सेंटीग्रेड, 801 डिग्री सेंटीग्रेड ये उसका है मेल्टिंग पॉइंट। एमसीक्यूज के लिहाज से ये बात आपने याद रखनी है। चूंकि ये बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है, इसको अटेन करना मुश्किल है और ज़्यादा एक्सपेंस चाहिए इस काम के लिए, यानी हमें या तो हम फ्यूल के लिए, फ्यूल से इसको मेल्ट कर रहे हैं, फ्यूज़ कर रहे हैं, या इलेक्ट्रिसिटी से कर रहे हैं, तो वो हाईली कंजम्पशन हो गई हमारी। तो हम क्या करेंगे, हम इस रेशो के साथ one ratio two sodium chloride N A C L one ratio में और C A C L two two ratio में यूज़ करना है, पार्ट्स मिक्सर में यूज़ करने हैं, और ये C L C L C C C L two उसके अंदर जाके उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है उसको कम कर देगा, और इसके ऐड होने के बाद यानी सी ए सी एल टू के ऐड होने के बाद डाउन सेल के अंदर जो एन ए सी एल है उसका मेल्टिंग पॉइंट हो जाएगा ये 600 डिग्री सेंटीग्रेड। यानी अब हमें ये अटेन करना उस मुकाबले में 801 के मुकाबले में ये आसान है। सो C L C L two को हम एन ए सी एल की फ्यूजन के लिए क्यों यूज करते हैं? तो ये एक शॉर्ट क्वेश्चन है, आपने इसके आंसर में लिखना है। चूंकि NaCl का जो मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई है, मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है, सो उसको अटेन करना मुश्किल है 801 को। सो हम 600 यानी डिग्री सेंटीग्रेड में 600 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर अटेन करने के लिए, इसको उसका मेल्टिंग पॉइंट कम करने के लिए CaCl2 को यूज़ करते हैं। ठीक है जी, अब आगे चलते हैं। अब हम ज़रा अपरेटस को एक बार पढ़ लेते हैं गौर से। यानी जो down's cell है 1992 में डाउन साइंटिस्ट था अमेरिका का, उसने क्या किया, ये सेल बनाया जिसको हम यूज़ करते हैं सोडियम या किसी भी मेटल्स की कमर्शियल प्रिपरेशन के लिए। तो हम सोडियम ज़्यादातर हम पढ़ते हैं, तो हम सोडियम की प्रिपरेशन करते हैं। अपरेटस कुछ इस तरह से बना हुआ है, आप ज़रा गौर से देखते जाएं। हमारे पास ये जो साइड है इनलेट, इसके ऊपर लिखा हुआ है इनलेट ऑफ NaCl, यानी यहाँ से हम सोडियम क्लोराइड को फ्यूज्ड फॉर्म में इसके अंदर डालते हैं। ठीक है, इसके अंदर डालते हैं तो इसके अंदर क्या है आप देख सकते हैं, ये दरमियान में एक डोम की शक्ल बनी हुई है, एक गुंबद नुमा शक्ल बनी हुई है और एक ब्राउन कलर का दरमियान में एनोड बना हुआ है। ये लिखा हुआ है anode, N A, anode, A N O D E anode, और साथ में लिखा हुआ है पॉजिटिव, यानी ये सेल का वो हिस्सा है जिस पे चार्ज है पॉजिटिव। आपको पता है ना सेल में दो हिस्से होते हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में फर्स्ट ईयर में आप लोग पढ़ चुके हैं कि सेल के दो पार्ट्स होते हैं, एक पे पॉजिटिव चार्ज, एक पे नेगेटिव चार्ज। जिस पे पॉजिटिव चार्ज होता है वो एनोड होता है, जिस पे नेगेटिव चार्ज होता है वो क्या होता है, वो कैथोड होता है जी। ठीक है जी। सो हमारा जो पॉजिटिव चार्ज रखने वाला दरमियान में एनोड है ये बना हुआ है जी ग्रेफाइट का बना हुआ है। ठीक है, और ये दो साइडों पे आप देख सकते हैं, इस साइड पे भी, लेफ्ट साइड पे भी और राइट साइड पे भी कैथोड है नेगेटिव चार्ज। ये आयरन यानी लोहे के बने हुए कैथोड हैं। तो आप देख सकते हैं ये एनोड और कैथोड के दरमियान ये लोहे की एक जाली लगी हुई है, ये ऊपर गाज, आयरन गाज लगी हुई है। सो ये किस मकसद के लिए यूज होती है, जब मोल्टन फॉर्म में NaCl ऊपर से आता है ना, तो सेल क्या करता है, उस Na और Cl को सेपरेट कर देता है, आयंस को सेपरेट कर देता है। तो ये आयंस को मिक्स अप होने से, दोबारा मिलने से रोकती है ये जाली जो है। ठीक है जी। सो ये मोल्टन NaCl आप देख सकते हैं यहाँ तक सेल में भरा हुआ है। तो आप क्या करते हैं कि जो एनोड है वो क्या करता है, NaCl में से Cl को अपनी तरफ लेता है, क्योंकि Na पॉजिटिवली चार्ज है, Cl नेगेटिवली चार्ज है, तो नेगेटिवली चार्ज एनोड पे आएगा, एनोड उसको यहाँ से क्लोरीन गैस बना के बाहर निकाल देगा। ठीक है जी। उसके बाद जो Cl है वो क्या करेगा, वो इधर आएगा और ये कैथोड उसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, कैथोड पे उसका रिएक्शन होगा, वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से एक्सेप्ट करेगा और इस जगह के ऊपर देखें लिखा हुआ है sodium metal, liquid sodium metal, sodium metal को यहाँ से आप कलेक्ट कर लेंगे। ये तो चलें हो गई उसके अपरेटस की बात। वर्किंग को देख लेते हैं। वर्किंग को वही मैंने आपको बताया कि आप सबसे पहले क्या करते हैं, NaCl को मेल्ट करते हैं CaCl2 के साथ, 600 डिग्री सेंटीग्रेड उसका मेल्टिंग पॉइंट करके उसके अंदर डाल देते हैं। सो वो क्या करता है, आगे वर्किंग स्टार्ट हो जाती है। तो आपको ग्रेफाइट का बना हुआ आपके पास दरमियान में एक सेंट्रल एनोड है जो कि क्या करेगा, क्लोरीन को अपने ऊपर अट्रैक्ट करेगा क्योंकि क्लोरीन नेगेटिवली चार्ज है, और जो साइडों पे बने हुए लोहे के यानी आयरन के कैथोड्स हैं वो Sodium को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे और इस तरह से आपका जो रिएक्शन है वो हो जाएगा। ये दरमियान में आप देख सकते हैं कि क्लोरीन जा रही है इधर और ये sodium metal यहाँ पे अट्रैक्ट हो रही है, इकट्ठी हो रही है, तो ये आपका जनाब हो रहा है reaction in down's cell। अब रिएक्शंस की बात करते हैं। सो, रिएक्शन यहाँ पे इम्पोर्टेंटली ये आपके पास ये दो रिएक्शन यहाँ पे एक ही टाइम पे होते हैं, यानी एक ही टाइम पे क्लोरीन अपने इलेक्ट्रॉन्स को डिस्चार्ज करता है, निकालता है। कहाँ पे निकालता है? एनोड पे जाके निकालता है। आपको पता है ना एनोड पे पॉजिटिव चार्ज है और ये जो क्लोरीन है ये खुद नेगेटिवली चार्ज है, तो ये अट्रैक्ट होगी फौरन किसके ऊपर? एनोड के ऊपर। एनोड वहां पे चूंकि एनोड पे पॉजिटिव चार्ज है, क्लोरीन खुद नेगेटिव चार्ज, तो वहां जाके अपने इलेक्ट्रॉन रिलीज कर देगी। ये देखें आप, एनोड पे जाके उसने क्या किया, अपने इलेक्ट्रॉन को रिलीज किए, यानी क्या हुआ, क्लोरीन की यहाँ पे ऑक्सीडेशन होगी, ठीक है जी। सो क्लोरीन की ऑक्सीडेशन हुई। यहाँ पे दूसरी तरफ देखते हैं जी, रिएक्शन हमारा चल रहा है जी कैथोड के ऊपर। कैथोड के ऊपर क्या होता है जी, कैथोड के ऊपर ये sodium metal जाएगी। कैथोड नेगेटिवली पहले ही नेगेटिवली चार्ज है, Sodium के ऊपर पहले ही पॉजिटिव चार्ज है, Sodium वहां से जाके अपना इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगी और Sodium जो है वो sodium metal बन जाएगी, एटॉमिक फॉर्म में आ जाएगी। तो ये आपके पास सेल मैंने दोबारा आपको दिखाया एनोड और कैथोड के रिएक्शन समझाने के बाद। देखें जी, हम मोल्टन फॉर्म में NaCl यहाँ पे डालेंगे, ये आपके सामने मोल्टन फॉर्म में नजर आ रहा है, दरमियान में डोम में जो जिसके ऊपर क्लोरीन कलेक्ट की जा रही है, तो क्लोरीन कहाँ पे कलेक्ट होगी, ये जो दरमियान में आपका बना हुआ ग्रेफाइट का बना हुआ कैथोड एनोड है इसके ऊपर, और साइडों पे दो लोहे के बने हुए क्या है जी, ये आपके पास ये हैं जी कैथोड। तो कैथोड पे sodium metal कलेक्ट होगी। सो बड़ा ही आसान और सिंपल सा रिएक्शन है, ये आपने समझना है और इसको याद भी करना है। तो ये आपके पास सेल की सारी वर्किंग और डिस्क्रिप्शन, अपरेटस का सारा बयान, और ये सारा कुछ करने के बाद मैंने आपको सेल में होने वाले रिएक्शंस के बारे में भी समझा दिया। अब जरा देखते हैं कि इस सेल के फायदे क्या हैं, कि जो down's cell हम पढ़ रहे हैं इसका फायदा क्या है। सबसे पहले फायदा ये कि sodium metal obtain of high purity, 99.5% sodium metal prepare की जा सकती है, ये सबसे बड़ा फायदा है। The starting material sodium chloride is very cheap, आपको पता है NaCl हम तो हमारे मुल्क में तो बहुत ही इजीली मिल सकता है, तो ये एक चीप रिएक्टेंट है जिसको हम बगैर किसी खर्चे के अवेल कर सकते हैं और वहाँ से हम इसको कलेक्ट भी कर सकते हैं। Chlorine is obtained by valuable product, जो क्लोरीन है उसको वो गैशियस स्टेट में हम रिलीज कर देते हैं। आई होप कि आपको सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो अब हम क्या करते हैं, हम दोबारा से इसकी डायग्राम पे जाते हैं और पूरे सेल और कंस्ट्रक्शन और वर्किंग के साथ इसको हम रिवाइज करते हैं जी। ये हमारे पास है जी डाउन सेल। नाइनटीन नाइनटीन आपने अभी टॉपिक का ओवरव्यू दे रहा हूँ तो आपने ध्यान से सुनना है। नाइनटीन नाइनटी टू, नाइनटीन ट्वेंटी टू में हुआ क्या कि एक साइंटिस्ट था जिसका नाम था डाउन्स, उसने एक सेल बनाया जिससे हम sodium metal को एक्सट्रैक्ट करते हैं, sodium metal को प्रिपेयर करते हैं और रिएक्टेंट के तौर पे हम NaCl को यूज़ करते हैं। NaCl का चूंकि जो बॉइलिंग मेल्टिंग पॉइंट है वो हाई है, ज़्यादा फ्यूज़ करना उसको मुश्किल है, तो हम क्या करते हैं, हम यूज़ करते हैं जी CaCl2 उसके अंदर। CaCl2 उसको जल्दी मेल्ट कर देता है, यानी उसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो 800 डिग्री, 801 से 600 डिग्री सेंटीग्रेड पे आ जाता है। सो हम मोल्टन फॉर्म में इसके अंदर डालते हैं तो ये अब सेल कुछ इस तरह से बना हुआ है, बॉक्स है बाहर और सेल के दरमियान में anode है ग्रेफाइट का बना हुआ, दोनों साइडों पे लगे हुए हैं लोहे के बने हुए, आयरन के बने हुए कैथोड, इन दोनों के दरमियान और यानी anode और cathode के दरमियान लोहे की जाली है जो इन आइंस को आपस में मिलने से रोकती है। जो NaCl है उसमें से Na cathode पे जाएगा और क्लोरीन क्या करेगा, cathode anode पे आएगा। क्लोरीन की हो जाएगी ऑक्सीडेशन, यानी इलेक्ट्रॉन निकल जाएंगे क्लोरीन में से, और जो sodium है उसके पास चूंकि पहले ही पॉजिटिव चार्ज है, cathode पे चूंकि पहले ही इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हैं तो वहां जाके उसकी क्या हो जाएगी, रिडक्शन हो जाएगी, रिड्यूस हो जाएगा sodium, और इस तरह से sodium को सेपरेट कर लिया जाएगा इधर और क्लोरीन गैस को गैसियस स्टेट में यहाँ से बाहर निकाल दिया जाएगा। तो ये तो स्टूडेंट था आपका आज हमारा जो लेक्चर था Down cell preparation of sodium on commercial scale, बड़े लेवल पे sodium को ये चूंकि आसान और सिंपल इजी मेथड है और रिएक्टेंट भी बड़ा सस्ता है, तो इसलिए हम इसको ज़्यादा मेथड में इस ज़्यादातर कमर्शियल स्केल पे इसी को यूज़ करते हैं। होपफुली आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.